Hello everyone, welcome back to our channel future study. तो गाइस, इस वीडियो में जो DU SOL NCWEB student है, सेमेस्टर फोर के बीए प्रोग्राम स्टूडेंट है, जो आपका Discipline Subject है एजुकेशन, इसके यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको इस वीडियो में कराने जा रहे हैं, जो कि जो आपका चैप्टर फर्स्ट है यूनिट फर्स्ट का, उसके हमने यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले रखे। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, क्वेश्चन आपके सामने ये लिखा है, समस्या समाधान से आप क्या समझते हैं, समस्या समाधान के चरणों का वर्णन कीजिए। सेकंड क्वेश्चन है, प्रभावी समस्या समाधान की रणनीतियों का उल्लेख कीजिए। तो ये टोटल दो क्वेश्चन का आंसर आपको इसी वीडियो में बताने जा रहे हैं। इससे पहले क्लासेस हमने फोर्थ तक कराई है, क्लासेस हमारी फाइव है, जिसमें हमने आपको चैप्टर फर्स्ट कंप्लीट कराया है फाइव क्लासेस के अंदर, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि जो स्टडी मटेरियल में कितने सारे आपके टॉपिक है, तो सभी टॉपिक को अलग अलग लेके कवर किया जा रहा है। ठीक है, तो ये वाला टॉपिक में दो क्वेश्चन बनते हैं, देख सकते हैं। आंसर यहाँ से स्टार्ट है। क्वेश्चन फर्स्ट है आपका, पहले सबसे पहले हम देखेंगे समस्या और समाधान से आप समझते क्या है, उसकी परिभाषा देखेंगे। फिर इसके बाद जो समस्या समाधान के चरणों का वर्णन कीजिए। ठीक है, मूल रूप से स्थिति के मूल्यांकन में शामिल उत्पादक कार्यों और किसी के निर्धारक लक्ष्यों तक पहुंचने के लिए बनाई गई रणनीति को सामूहिक रूप से समस्या समाधान कहा जाता है। तो आपको समझ में आया जो समस्या समाधान क्या होता है, कोई भी उत्पादन होता है, कोई भी कार्य होता है, कुछ भी लक्ष्य आप निर्धारित करते हैं ना, जो भी उसमें बाधाएं आती हैं उनके बीच में जो भी आप रणनीति बनाते हैं, उन्हीं सबको समस्या और समाधान कहा जाता है कि उसमें समस्या भी आती है, उसको समाधान भी आप करते हैं। इसके आगे व्यक्तिगत उन्नति के साथ साथ समाज की उन्नति के लिए भी आवश्यक अभ्यास है। तो मतलब ये आपके व्यक्ति खुद की जो उन्नति के साथ साथ जो समाज की उन्नति के लिए बहुत ज़्यादा ही ज़रूरी है। इसके आगे देखिए, समस्या समाधान के अर्थ और प्रकृति को निम्नलिखित परिभाषा द्वारा और स्पष्ट किया गया है। तो मतलब इसकी जो परिभाषाएं पूछी जाएगी या आपसे प्रकृति के अकॉर्डिंग पूछा जाएगा, तो ये देखिए दो राइटर के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने लिया है, जो कि इसके बारे में आपको बता दें। फर्स्ट देखिए, समस्या के समाधान में नए समाधान तैयार हो रहे हैं जो पूर्ण के विद्वान नियमों के सरल उपयोग के बाद लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कि कहते हैं ना, कुछ समस्या उसके लिए नए समाधान को तैयार किया जा रहा है जो कि विद्वानों द्वारा कि जो सरल उपयोग के बाद लक्ष्य को आप प्राप्त कर सकते हैं इजी तरीके से। सेकंड है, समस्या समाधान उन कठिनाइयों पर काबू पाने के लिए एक प्रक्रिया है जो किसी लक्ष्य की प्राप्ति में बाधा उत्पन्न करती प्रतीत होती है। यह हस्तक्षेप के बावजूद समायोजना की एक प्रक्रिया है। मतलब कोई भी जो बाधा उत्पन्न होती है, कोई कठिनाइयाँ उत्पन्न होती है किसी को लक्ष्य प्राप्त करने में, तो उसकी समस्या समाधान के अकॉर्डिंग इस पर आपको उत्पन्न की जा रही है, जो बाधा को कम किया जा सकता है। ठीक है, इसके आगे देखते हैं, जो इसके आगे आपका क्वेश्चन बनता है समस्या समाधान के चरण, तो इसको देखते हैं।
विभिन्न मनोवैज्ञानिक ने समस्या के समाधान के लिए विभिन्न उपायों की सलाह दी है, लेकिन आमतौर पर समस्या सुलझाने में जो आम कदम उठाए गए हैं वो निम्नलिखित है। मतलब कि जो क्वेश्चन आपके पेपर में ये भी बन सकता है कि जो समस्या और समाधान को सुलझाने में कौन-कौन से कदम उठाए गए, तो उसके बारे में भी आप बताएंगे, या चरण आपसे पूछे जाए तो यही पॉइंट आपको बताना है, ठीक है। तो फर्स्ट आपका हेडिंग बनता है समस्या जागरूकता, कि मतलब आपके पास सामने कोई भी समस्या है उसके प्रति आपको जागरूक रहना चाहिए उसको हल करने के लिए। किसी व्यक्ति के समस्या समाधान व्यवहार में पहला कदम उस कठिनाई या समस्या के बारे में उसकी जागरूकता से संबंधित है जिसे हल करने की आवश्यकता है। उसे अपने लक्ष्य, जरूरतों या उद्देश्य की प्राप्ति के मार्ग में किसी बाधा या हस्तक्षेप का सामना करना पड़ता है, जो फलस्वरूप उसे कठिनाई या समस्या के प्रति सचेत होना चाहिए। मतलब कि आपके जो उद्देश्य होते हैं, लक्ष्य होते हैं, आप उसे प्राप्त करना चाहते हैं तो बहुत सारी कठिनाइयाँ आएगी, लेकिन उसको कठिनाइयों को आपको दूर करते हुए आपको जागरूक होना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है। इसका सेकंड पॉइंट है समस्या के समझ। आपको ये भी समझ होना चाहिए कि समस्या को कैसे हल किया जाएगा। व्यक्ति द्वारा सम्मान की जाने वाली कठिनाई या समस्या को ठीक से पहचाना और विश्लेषण किया जाना चाहिए ताकि उसकी सटीक प्रकृति उसके लिए स्पष्ट हो जाए। इसके बाद समस्या को उसके विशेष लक्ष्यों उद्देश्यों से जोड़कर देखा जाना चाहिए। इस प्रकार लक्ष्य या समाधान के मार्ग में आने वाली सभी कठिनाइयों और बाधाओं को ठीक से नियमित और पहचान, पहचाना जाना चाहिए और समस्या समाधान के प्रयास के माध्यम से क्या हासिल किया जाना चाहिए बहुत स्पष्ट शब्दों में स्पष्ट रूप से जाना जाना चाहिए। तो मतलब कि जो भी आपकी समस्या आ रही है आपको उसको समझना चाहिए कि समस्या क्यों आ रही है, जो आपके लक्ष्य की प्राप्ति हो रही है उसमें इसकी बाधाएं क्या है, इससे अकॉर्डिंग मिला के देखना चाहिए। इसको हल करने के लिए आपको तैयार रहना चाहिए, ठीक है। इसके आगे पॉइंट देखते हैं, संबंधित जानकारी को एकत्र करना। मतलब कि कोई भी आपकी समस्या समाधान के अकॉर्डिंग जानकारी आपको प्राप्त करनी चाहिए कि जिससे आप उसको हल कर सकें। इस चरण में व्यक्ति को समस्या के बारे में सभी संभावित तरीकों से सभी आवश्यक जानकारी एकत्र करना होनी होती है। वह अनुभवी लोगों के से विचार विमर्श कर सकता है, उपलब्ध साहित्य को पढ़ सकता है और अपने अनुभवों को याद कर सकता है, उनके संभावित समाधानों के बारे में सोच सकता है और समस्या से संबंधित व्यापक जानकारी एकत्र करने के लिए हर संभव प्रयास कर सकता है। कि जो भी आपकी समस्या है उसके बारे में आप जान जांच पड़ताल भी कर सकते हैं, किसी से पूछ सकते हैं, साहित्य पढ़ सकते हैं, उनके तरीकों के बारे में जान सकते हैं और जो भी आपकी समस्या है उसको हल करने की आपको संभव प्रयास करनी चाहिए। इसका नेक्स्ट पॉइंट है तो गाइस, इसका नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें देखो समस्या की प्रकृति को समझना और उसके प्रासंगिक जानकारी को एकत्र करने के बाद आप समस्या के विभिन्न समाधानों का अनुशासन शुरू कर सकते हैं। मतलब कि जो भी आप उसकी समस्या उसको समझना चाहिए, उसके बाद उसकी जो भी आपको समस्या के विभिन्न समाधान के लिए आप उसकी तैयारी शुरू कर सकते हैं। जो लास्ट पॉइंट है, निष्कर्ष निकाला गया समाधान का सत्यपन, मतलब जो आप निष्कर्ष निकालते हैं एंड में कि ये टॉपिक के अकॉर्डिंग आपने जो भी कुछ दिया उसके बारे में आपको जानकारी प्राप्त करनी चाहिए कि ये सही कार्य नहीं है, हमने इसका क्या निष्कर्ष निकाला, इससे हमें क्या समझ में आया, उसको स्वीकार करना, उसके भविष्य में जो समस्या को भी समाधान को ले सकते हैं उन सभी को हल करने की तैयारी करनी चाहिए। ठीक है, इस पॉइंट का ये मतलब है। इसके बाद देखिए जो आपका यहाँ से आपका नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, प्रभावी समस्या समाधान की रणनीति, कि आपके पेपर में रणनीति पूछे तो यहाँ से आपके पॉइंट स्टार्ट होने जा रहे हैं, देख सकते हैं। अपने संबंधित अनुसंधान निष्कर्ष और दृष्टिकोण के अनुसार मनोवैज्ञानिकों और शिक्षावादियों ने समस्या के प्रभावी साधनों के लिए कुछ विशेष रणनीति की सिफारिश की है, उनमें से निम्नलिखित है। तो जो आपको शिक्षावादी होते हैं, मनोवैज्ञानिक लोग होते हैं, तो उन्होंने जिस प्रभावी शिक्षा समाधान के लिए ना कुछ रणनीति की सिफारिश की जो निम्नलिखित है, यहाँ पॉइंट लिखे गए, एक एक करके देखेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट आपका ये देखिए, प्रशिक्षण। हम कभी-कभी प्रशिक्षण और सृष्टि का प्रयोग करते हैं, लेकिन फिर भी ये समस्या समाधान के लिए उपयोग की जाने वाली रणनीति है। प्रशिक्षण और सृष्टि विभिन्न में समस्याओं को हल करने के लिए हम केवल तब तक कार्य करते जब तक कोई काम नहीं करता। उदाहरण के लिए तलाशा में एक शिक्षक अलग-अलग पाठन सामग्री की कोशिश करके प्रशिक्षण और सृष्टि दृष्टिकोण का उपयोग कर सकता था जब तक कि वह बेहतर पढ़ना शुरू ना कर दे। यह दृष्टिकोण प्रभावी हो सकता है, लेकिन यह उस उसे उन सामग्रियों के संपर्क में भी ला सकता है जो निराशाजनक साबित होती है और जिससे उसकी पढ़ने की प्रगति धीमी हो सकती है। इसलिए प्रशिक्षण और सृष्टि विश्वसनीय नहीं है और अक्सर प्रभावी नहीं है। ये समय बर्बाद कर सकता है और कभी भी समाधान में परिणाम नहीं हो सकता। आदत से कम समाधान हो सकता है और नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। तो फर्स्ट पॉइंट में ये बताया गया, देखो इसका ज़्यादा से ज़्यादा इसका नकारात्मक प्रभाव देखा जा रहा है कि एक अगर आप उसके बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त करते हैं उसका नकारात्मक प्रभाव आ सकता है, आपको समझ नहीं आएगा, जो आप पढ़ेंगे तो उसकी गति धीमी हो जाएगी, जिससे ये आपके आदर्श को कम करने के लिए होगा। ये नकारात्मक परि जो परिणाम इसका निकलेगा ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा ही होता है कि जो सकारात्मक इसके परिणाम देखा जाए इसके प्रशिक्षण के बारे में। तो फर्स्ट चरण था एंड सेकंड देखिए इसका अंतर्दृष्टि समस्या, मतलब आपकी जो अंतर की समस्या होती है उसके अकॉर्डिंग को सुलझाने के लिए अक्सर अंतर्दृष्टि के अचानक जागरूकता को शामिल किया जाता है। मनोवैज्ञानिक भी मानते हैं कि मानव शिक्षा व्यवहारिक है और उसमें अनुभूति में परिवर्तन आया है। शिक्षार्थियों ने शुरू में एक समस्या को हल करने के लिए आवश्यक सामग्री के बारे में सोचा। उन्होंने इन समस्याओं को सुलझाने तक विभिन्न तरीकों में अपना विकास किया। जब शिक्षार्थियों एक समस्या पर पहुंचे तो उन्हें अचानक और अंतर्दृष्टि के साथ किया।
तो मतलब कि जो स्टूडेंट होते हैं, जो जागरूकता के अकॉर्डिंग देखा जाता है, वो मनोवैज्ञानिकों को ना अपने शिक्षा व्यवहार में परिवर्तन लाना चाहते हैं, जिससे ये होता है कि उनकी समस्या को सुलझाने के विभिन्न तरीके का विकास किया जाता है। लेकिन जब एंड में क्या होता है कि जो शिक्षार्थी होते हैं ना, समाधान पर पहुँचते हैं तो उन्हें अचानक से अंतर्दृष्टि के साथ किया जाता है और अंतर्दृष्टि के बारे में अपने सोचने लगते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है सादृश्यमूलक तर्क। एक अन्य सामान्य समस्या हल करने की प्रक्रिया के अनुरूप तर्क का प्रयोग करना होता है, जिसमें समस्या की स्थिति और परिचित स्थिति के बीच सादृश्य दिखाया जाता है। सादृश्यमूलक समस्या हल शिक्षण में भी उपयोगित होता है। शिक्षकों के अक्सर उनकी कक्षाओं में छात्र होते हैं जिनकी मूल भाषा अंग्रेजी नहीं है। ऐसे छात्रों को उनकी मातृभाषा में पढ़ना असंभव है। शिक्षक इन समस्याओं को ऐसे छात्रों को पढ़ने में कठिनाइयों का सामना कर सकते हैं। बाद में छात्रों के साथ शिक्षक धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और जब भी संभव हो होता है तो ठोस अनुभवों का प्रयोग करते हैं। व्यक्तिगत शिक्षा प्रदान करते हुए कम अंग्रेजी वाले छात्रों के साथ भी वही तरीका अपनाना सकते हैं और साथ ही उन्हें अंग्रेजी शब्दों और वाक्यों को भी सिखाते हैं ताकि वे कक्षा में अन्य छात्रों के साथ चल सके। मतलब इसमें होता है कि कोई स्टूडेंट ऐसा होता है जो उसे अच्छी तरह से नॉलेज नहीं होती है इंग्लिश की, तो लेकिन उसको हिंदी की ज़्यादा उसकी मातृभाषा की नॉलेज होती है, तो इसलिए वो छात्र क्या करते हैं, जो आपके शिक्षक होते हैं कि उनको ऐसे स्टूडेंट के साथ मेल मिलाप कराते हैं, बैठाते हैं कि जिन्हें आपको हिंदी अंग्रेजी दोनों ही आती हो, जिसके कि उस बच्चे का भी विकास हो सके और जैसे जैसे उन्हें टाइम मिलता है धीरे धीरे उन्हें आगे बढ़ाने की संभव होती जाती है। तरीके उनकी व्याख्या सिखाते हैं, उनको कक्षा में उनके शब्दों का मतलब बनाते हैं और साथ साथ लेके चलते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट आपका बनता है बुद्धिशीलता भी एक सामान्य समस्या समाधान की रणनीति जो संभावित समस्या समाधान को तैयार करने के लिए उपयोगी है। तो एक ये लास्ट पॉइंट है इसी का। देखिए बुद्धिशीलता के चरण इस प्रकार है। तो देखिए समस्या को परिभाषित करें, जो भी समस्या है उसको परिभाषित किए, उसका मूल्यांकन किए बिना यथासंभव अधिक से अधिक समाधान उत्पन्न करें, मतलब बिना मूल्यांकन के उसको जो समाधान है उसको उत्पन्न करें। अभी समाधानों का आंकलन करने के लिए मापदंड तैयार करें। सर्वोत्तम समाधान का चयन करने के लिए इन मापदंडों का उपयोग करें। समस्या हल करने में शिक्षक की भूमिका, कि शिक्षक की जो भूमिका भी होनी चाहिए। जब कोई बच्चा किसी समस्या को देखता है और कहता है मुझे नहीं पता, एक शिक्षक के रूप में हमारी भूमिका उन्हें रहने में मदद करने है और उस पर टिके रहने और समाधान खोजने के लिए। इसलिए शिक्षक समस्या समाधान में सबसे प्रमुख भूमिका निभाते हैं प्रभावी। तो मतलब कि जो एक शिक्षक की भूमिका सबसे ज़्यादा होती है कि किसी स्टूडेंट कहते हैं कि मुझे नहीं आ रहा, तो उसके बारे में उसको बताया जाता है, उसको समझाया जाता है, उसको कोशिश की जाती है कि उस स्टूडेंट को समझ में आ जाए। इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, समस्या समाधान के लिए एक शिक्षक को निम्नलिखित कार्य करने चाहिए। मतलब कि एक शिक्षक द्वारा क्या क्या कार्य किए जाने चाहिए। तो मध्य प्रेरणा, मतलब उसको प्रेरणा देनी चाहिए, भिन्न सोच और प्रोत्साहित करें, मतलब उनकी सोच को और उनके प्रोत्साहित करना चाहिए, हिम्मत देना चाहिए। समस्या को समग्र रूप से प्रस्तुत किया जाना चाहिए। कठिनाई का स्तर, मतलब कठिनाई से दूर करना चाहिए। सक्रिय हेर फेर, अभ्यास अधूरा समाधान, मतलब उनको ये बताना चाहिए जो अभ्यास अधूरा समाधान है मतलब उसको अभ्यास पूरा कीजिए। तो फाइनली गाइस यहाँ पर ये क्वेश्चन खत्म हो चुका है। यूनिट आपका फर्स्ट का चैप्टर फर्स्ट हमने कंप्लीट करा दिया। नेक्स्ट वीडियो आएगी जिसमें यूनिट फर्स्ट का चैप्टर जो सेकंड लेके आएंगे, तो वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you.